तो भायो लोग आपने सुपर हेरो मूविस तो बहुत देखे होंगी है जो कि mostly Marvel ये DC का पार्ट होंगी बट मैं आज आज आपको ऐसी तीन फिल्में बताता हूँ जो कि ना तो Marvel का पार्ट है ना तो DC का पार्ट है बट ये easily इन दोनों की मार सकती है तो पहली है स्मेरिटन जिसकी शुरात एक 13 साल के बच्चे से होती है जो कि obsessed है स्मेरिटन नाम के सूपर हेरो से जिसकी death 25 साल पहले हो चुकी है उस सिटी को बचाते हुए अब नादान बच्चे को यही लगता है कि इस मेरिटन अभी भी जिन्दा है और उसका नेवर मिस्टर स्मेथ इस मेरिटन है जो अडेंटिटी छुपा के रह रहा अब एक बार फिक से सिटी में क्राइम बढ़ रहा है क्या इस मेरिटन अब लोटे गा उस सिटी को बचाने के लिए वो जानने के लिए आपको मूवी देखनी होगी इसका बेस्ट बिट इसका क्लाइमस जो कि लास्के पांच में पूरी को पूरी स्टोरी लाइन ही चेंज कर देगा उसकी ऊपर से स्टैस चलोन का रूमा लला एक्शन जो कि आपको एमजान प्राइम वीडियो में ह शुरात एक कपल से होते हैं जिन्हें एक दूसरे प्राइट से आया हुआ बच्चा मिला है आई नो इस सुपर मैंसा साउंड कर रहा है बट इस नौट ट्रेस्ट नी अब इस बच्चे के पास भी सुपर पावर बट ये बच्चा नौर्मल ने ये बच्चा प्योर इवल है जिसको पूरी की पूरी दुनिया ही खतम करनी है अब इसकी एंडिन क्या होगी वो जाने के आपको मूवी देखनी होगी दा बॉइस के बाद ये एक लौती ऐसी मूवी है जिसलिए ये बताया है कि वाकट सुपर हीरो जार बैड इसके साथ-साथ ये बहुत हॉररिफिक भी है जो कि आपको एमेज़ॉन प्राइम वीडियो पे रेंट पे मिल जाएगी जिसकी शुरात एक 90's के गाउं से होती है जहां बिजली गिरने से एक आदमी को सुपर पावर मिल गई है अब 90 सुपर पावर मिली तो बंदा तो उतपाच मचाएगा ही अब जहां सुपर हीरो है वहाँ सुपर विलन तो होगा है उसी गुड वर्सेज बैट के कॉंसेट पर बेस्ट है यह मूवी this one was good